नमस्कार दोस्तों, Pcs Guruji में आपका स्वागत है। दोस्तों, आपने कई बार देखा होगा कि कुछ लोग बहुत जल्दी आईएएस पीसीएस बन जाते हैं, बहुत कम मेहनत करके भी वो बहुत जल्दी आईएएस पीसीएस बन जाते हैं, जल्दी सफल हो जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ कुछ ऐसे लोग भी होंगे जो लगातार मेहनत कर रहे होते हैं बट सफल नहीं हो पाते। तो जो सफल होते हैं उनके पास ऐसा क्या है कि वो जाने या अनजाने में ऐसा कुछ करते हैं जिससे कि सफलता उनको मिल जाती है और भारत की सबसे बड़ी नौकरी उनको मिल जाती है। अगर इस बात की जांच में थोड़ा सा और गहराई में जाएं तो आज मैं आपको भगवत गीता का एक श्लोक बताऊंगा जो शायद आपकी इस बात को, जो आपका सवाल है, इसका जवाब दे पाए। और ये बहुत बहुत इंटरेस्टिंग है। हो सकता है आज का वीडियो देखने के बाद सिविल सर्विसेज की तैयारी जो आप कर रहे हो, पीसीएस की तैयारी कर रहे हो, उसको एक नया डायमेंशन मिले। बहुत इंटरेस्टिंग है, प्लीज़ थोड़ी देर वेट कीजिएगा और पूरा वीडियो देखिएगा, आज आपको एक नया कॉन्सेप्ट मिलेगा। श्री कृष्ण ने भगवत गीता के अंदर अपने चौथे अध्याय चौथे अध्याय के सोलह श्लोक में बोला, पहले संस्कृत पढ़ लेते हैं, थोड़ी संस्कृत में ऊंच नीच है मेरी, लेकिन आप फिर भी समझने की कोशिश कर रहा है। ये कौन बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है। क्या है? किम कर्म किम कर्मेति कर्वयो अपात्र मोहिता तते कर्म प्रवक्ष्यामि यज ज्ञात्वा मोक्ष्यस्य अशुभता। ये श्लोक श्री कृष्ण अर्जुन को बोलते हैं और ये बहुत इंटरेस्टिंग श्लोक है जिसको समझने की कोशिश करते हैं। तो इसका मैं हिंदी बताता हूँ आपको कि क्या बोला, उसका एक्सप्लेन करेंगे। कर्म क्या है और अकर्म क्या है, कर्म क्या है, अकर्म क्या है, कर्म एक्शन और इनएक्शन क्या है। इस प्रकार इस विषयों में विद्वान भी मोहित हो जाते हैं। अतः वह कर्म तत्व मैं तुम्हें भली भांति कहूंगा जिसको जानकर तू अशुभ से मुक्त हो जाएगा, अशुभ से, दुखों से मुक्त हो जाएगा। श्री कृष्ण बहुत बड़ी बात बोलते हैं, शायद जो आज आपकी असफलता को सफलता बदल दे। अगर आज आपने इस श्लोक का मतलब इस संदर्भ में जो आज हम डिस्कस करेंगे, पीसीएस संदर्भ में समझ लिया तो मैं वही समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। सब कुछ आपके ग्रंथों में है, बस समझने का फेर होता है। प्रॉब्लम क्या है, हम लोग समझते नहीं हैं, पढ़ते नहीं हैं। अब बात करते हैं अपने पीसीएस की। मैं अगर आप सवाल आपसे करूँ, अभी श्लोक पे आएंगे, श्लोक को सब एक्सप्लेन करते हुए, ठीक है, मैं भी आपके पॉइंट पे आ रहा हूं कि आप बोलते हो कि पीसीएस बनने के लिए कर्म करना चाहिए, पीसीएस बनने के लिए कर्म करना चाहिए, ठीक है। आप कर्म क्या कर रहे हो? आप पढ़ाई कर रहे हो, क्योंकि पीसीएस बनना है तो पढ़ाई करना है, कर्म करना है। पढ़ना क्या आपका कर्म है? क्या आप सचमुच एक्शन ले रहे हो? समझने की कोशिश कीजिएगा। पीसीएस के लिए आप पढ़ाई कर रहे हो, क्या ये कर्म सचमुच आप कर्म कर रहे हो? ऐसा तो नहीं कि जो आप पढ़ाई कर रहे हो वो एक्शन ना होके रिएक्शन है, क्रिया ना होके प्रतिक्रिया है। आपकी पढ़ाई एक्शन ना होके रिएक्शन है, क्रिया ना होके प्रतिक्रिया है। समझते हैं थोड़ा सा।
आप घर से बाहर निकले, तैयार होकर जैसे घर से बाहर निकले, कोई व्यक्ति मिला, वो व्यक्ति ने आपको देखते ही दो गालियां देना शुरू कर दिया आपको। अब इसके बदले में जैसी आपने गाली सुनी, आपने उसको दो गालियां देना शुरू कर दी। तो आपने क्या किया, आपने रिएक्ट किया, उस गालियों को रिएक्ट किया। आगे बढ़ते हैं, एक दोस्त मिलता है आपको, वो स्माइल करता है और बदले में आप भी स्माइल करते हो। सच तो ये है कि पूरी ज़िंदगी में हम सभी लोग एक्शन कभी करते ही नहीं हैं। हमारी पूरी ज़िंदगी में हम सिर्फ रिएक्शन करते हैं। जो भी सामने परिस्थिति होती है हम उसे रिएक्ट करते हैं, वैसा रिएक्शन होता है। सदियों सदियों में कोई व्यक्ति ऐसा होता है जो सचमुच एक्शन करता है, अन्यथा सब लोग रिएक्शन करते हैं। जैसी परिस्थिति उसमें हम रिएक्ट करते हैं। कहीं आपकी पढ़ाई भी एक्शन की जगह रिएक्शन तो नहीं है? और समझते थोड़ा सा, मान लेते हैं एक व्यक्ति था, वो सारा सामान लेकर, अपना व्यापार का सामान लेकर नदी के रास्ते, एक समुद्र के रास्ते एक शिप से जा रहा था। अचानक से तूफान आता है, वो शिप जो है टूट जाती है और वो बहता हुआ एक टापू पे आ जाता है। वो टापू में अपनी जान बचा लेता है, देखता है कि शिप जो है उसकी वो धीरे धीरे नीचे जा रही है। सोचता है कि यार टापू तो अकेला है, कोई यहाँ पर नहीं है, बीघड़ है, बिल्कुल कुछ नहीं, कोई इंसान नहीं है। वो सोचता है चलो सामान ले आता हूँ, कुछ सामान बचा लेता हूँ, शायद काम आएगा। वो तैरता हुआ जाता है अपने अपनी शिप के पास और वहाँ से कुछ सामान निकालता है। तो एक उसके बैग उसके हाथ में लगता है, उस बैग में बहुत सारे पैसे पड़े होते हैं, हीरे जवाहरात पैसे पड़े होते हैं। वो खुश हो जाता है, खुश होकर जैसे उठाता है फिर सोचता है अरे यार मैं जिस टापू पे हूँ उस टापू पे तो कोई व्यक्ति ही नहीं है, तो मैं किसको दिखाऊंगा ये हीरे जवाहरात। तो वो क्या करता है, वो बैग को छोड़ देता है और छोड़ के जो खाने पीने का सामान है वो लेकर वापस आ जाता है। और धीरे धीरे वो जो बैग है जिसके अंदर हीरे जवाहरात हैं वो डूब जाता है। अगर यही व्यक्ति, जो व्यक्ति आज जिस टापू पे था जहां पर कोई व्यक्ति नहीं है, वहां पर अपना बैग नदी में, समुद्र में डूबने दे रहा है, यही सेम व्यक्ति क्या संभव है कि नॉर्मल टाइम पर जहां पर पूरी भीड़ भाड़ वाला इलाका है, जब नॉर्मल ज़िंदगी चल रही है, वहां पर ये अपने सोने चांदी से भरा बैग जो छोड़ दे? शायद नहीं छोड़ पाएगा, क्योंकि वहां पर कोई देखने वाला नहीं है जब वो टापू पे है। लेकिन जब शहर में आया तो वहां पर सब लोग देखने वाले हैं। तो वहां पर वो जो एक्शन कर रहा है वो उसका रियल एक्शन है। ठीक है, कहने का मतलब यहाँ पर सिर्फ है कि कोई भी चीज़ एक्शन तब है जब आप कोई भी परिस्थिति हो उसमें एक ही तरह का काम करो। यानी अगर आपको पैसे छोड़ने हैं तो आप तब भी छोड़ो जब आप अकेले टापू पे हो, और तब भी छोड़ो जब आप भीड़ भाड़ वाले इलाके में हो। ऐसा ना हो कि जब अकेले टापू पे थे तब तो पैसे छोड़ दिए, लेकिन जहां भीड़ भाड़ वाला टाइम था, नॉर्मल ज़िंदगी थी, वहां पर पैसे को पकड़ लिया। अगर आपका जो एक्शन है वो अलग-अलग जगह पर हो रहा है, वो एक्शन नहीं होगा, वो सिर्फ और सिर्फ परिस्थितियों का रिएक्शन है, एक्शन नहीं है।
ठीक है, अब अगर मैं आपसे पूछूं कि जो पीसीएस की पढ़ाई है वो आपकी एक्शन है या रिएक्शन है, अगर आप पढ़ते हो सिर्फ इसलिए कि एग्जाम क्रैक करना है, तो मैं सिर्फ बोलूंगा कि ये आपका एक्शन नहीं है, रिएक्शन है परिस्थितियों को हिसाब से। कि घर वालों ने कहा कि पीसीएस बनना है, नौकरी पानी है, अच्छी नौकरी पानी है, पैसा कमाना है, इज्जत मान करना है, तो उस सिचुएशन का रिएक्शन के तौर पर आप पढ़ाई कर रहे हो। ये आपका कर्म नहीं है, आप कर्म नहीं कर रहे, आप सिर्फ प्रतिक्रिया कर रहे हो, कोई क्रिया नहीं कर रहे हो, प्रतिक्रिया दे रहे हो। लेकिन अगर कोई व्यक्ति irrespective of examination, irrespective of competitive examination कि कैसी परिस्थिति है, कोई कंपटीशन है या नहीं है, उसे पढ़ना ही अच्छा लगता है, वो पढ़ना पसंद करता है, यकीन मानिएगा कि वो अपना कर्म ईमानदारी से कर ले जाएगा और ऐसे ही व्यक्ति जो हैं वो सफल हो जाते हैं। तो जो लोग सफल हो रहे होते हैं वो जाने अनजाने में असल में यही बात को फॉलो कर रहे होते हैं कि भाई वो कर्म कर रहे होते हैं। और कर्म का मतलब क्या है, कोई भी परिस्थिति हो वो अपना काम कर रहे होते हैं। एग्जाम होगा, पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो भी पढ़ रहे हैं, एग्जाम नहीं भी है तो भी पढ़ रहे हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो सिर्फ एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ही पढ़ते हैं और तभी पढ़ते हैं जब उनको एग्जाम देना हो। मान लीजिए कि एग्जाम नहीं है तो पढ़ेंगे ही नहीं, ना पेपर तक की नहीं पढ़ते। तो जब आपका कर्म ही सही नहीं है तो आप कैसे उम्मीद करते हो कि आप सफल हो जाओगे? तो जो लोग सफल हुए हैं, मैं फिर कह रहा हूं, जो लोग सफल हुए हैं वो जाने अनजाने में सही काम कर रहे हैं। उनको मतलब नहीं होता कि एग्जामिनेशन, ठीक है एग्जामिनेशन होगा, सिलेबस पढ़ना है पढ़ लेंगे, लेकिन पढ़ना, पढ़ना ऐसा कौन सा पढ़ना, वो उनका जीवन की शैली का हिस्सा है। इसीलिए जब ये एग्जाम में आते हैं तो बहुत कम मेहनत करके पास हुआ, पढ़ मतलब सेलेक्ट हो जाते हैं, क्योंकि वो, वो उनकी जो पढ़, पढ़ना होता है वो कुछ भी पढ़ते हैं, मैगजीन पढ़ते हैं, पेपर पढ़ते हैं, ठीक है, बुक्स पढ़ते हैं, वो पढ़ते रहते हैं, वो नॉलेज उनके अंदर इकट्ठी होती रहती है। तो जब आप एक्शन करते हो तो रिजल्ट भी आ जाता है, हर कार्य का रिजल्ट आता है। वो रिएक्शन नहीं करते, वो एक्शन करते हैं, क्रिया करते हैं, प्रतिक्रिया नहीं करते। तो आप अपने आप से पूछो कि सचमुच क्या आप कर्म कर रहे हो, एक्शन कर रहे हो कि रिएक्शन कर रहे हो? आपकी पीसीएस की पढ़ाई एक्शन है कि रिएक्शन है? पूछिए। अगर जवाब आता है कि नहीं मैं हर परिस्थिति में पढ़ूंगा, पढ़ता हूं मुझे क्योंकि मुझे पढ़ना ही अच्छा लगता है, मुझे नॉलेज लेना ही अच्छा लगता है, मुझे पढ़ना अच्छा लगता है, तो यकीन मानिए देर सवेर सही आप एक ना एक दिन पीसीएस बन जाओगे। लेकिन अगर आप कहते हो नहीं यार एग्जाम आएगा, बस सत्रह तारीख का वेट कर रहे हैं, सत्रह तारीख की पढ़ाई कर रहे हैं, सत्रह मार्च को पेपर है, उस हिसाब से पढ़ेंगे, और अगर मान लो ऊंच नीच हो गई, नहीं निकल पाए तो पढ़ाई छोड़ दी, किनारे कर दिया, फिर तो कोई आपने पेपर छोड़ो, न्यूज़ सुनना भी छोड़ दिया आपने। अगर आपका एटीट्यूड ये है, यकीन मानिए पीसीएस बनने में आपको बहुत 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 मुश्किल आ जाएगी, क्योंकि आप एक्शन ही नहीं कर रहे, आप सिर्फ रिएक्शन कर रहे हो, परिस्थितियों का रिएक्शन दे रहे हो आप।
ये चीज आप अपने आप से सवाल कीजिएगा। अब दूसरा कॉन्सेप्ट लेते हैं अकर्म का। ठीक है, कर्म क्या है ये तो समझ में आ गया। अब ये आपको पूछना है कि ऐसा परिस्थिति के अंदर ऐसा काम जो आप हर परिस्थिति में करो वही कर्म है, वही सच्चा कर्म है। तो पढ़ना, आप अपने आप से पूछो कि जो जो पढ़ाई आप कर रहे हो, जो पढ़ रहे हो, क्या वो आप हर परिस्थिति में पढ़ोगे, पढ़ते हो? अगर आप कर रहे हो तब तो आप कर्म कर रहे हो, अन्यथा आप कर्म नहीं कर रहे हो। ये सवाल आज आपको आपसे पूछना है, अपने आप से पूछना है। अब दूसरा वर्ड लेते हैं अकर्म। अकर्म का मतलब है इनएक्शन। इनएक्शन, ठीक है, एक ऐसी स्टेज जहां पर आप कुछ भी नहीं कर रहे, total complete rest, total complete rest. कोई व्यक्ति एक कमरे में बैठा हुआ है, आराम से चेयर में आंख बंद करके बैठा हुआ है। अगर आप बाहर से देखोगे तो आपको लगेगा कि ये बिल्कुल शांत होकर बैठा हुआ है, बिल्कुल रिलैक्स होकर बैठा हुआ है, कोई कुछ एक्शन नहीं कर रहा, इन एक्शन में है। लेकिन अगर आप अंदर जाओगे, उसके दिमाग के अंदर जाओगे, कोई मशीन ऐसी हो जो उसके दिमाग को कर सके, तो आप देखोगे कि वो बहुत कुछ सोच रहा है, सोच रहा है, उसके दिमाग में चल रहा है। पैसा कमा लिया, पैसा यहाँ इन्वेस्ट करेंगे, वहाँ उसके साथ उससे ये बात करेंगे, उससे वो बात करेंगे, यहाँ करेंगे, यहाँ जाएंगे। उसकी बॉडी रेस्ट पे है, दिमाग एक्टिव हो रखा है, दिमाग। तो ऐसे लोगों को अकर्म भी नहीं कहेंगे, इनएक्शन भी नहीं कहेंगे, क्योंकि भले ही बॉडी वो जो है वो रुकी पड़ी है, लेकिन दिमाग चल रहा है। जब आप सोने जाते हो, आप देखते होगे, आज जब सोने आते हो, लोगों को लगता है कि भाई सो रहा है, रेस्ट कर रहा है, लेकिन क्या होता है, दिमाग में जो आपने अपने रियल लाइफ में नहीं कर पाते हो वो करते हो। अगर मान लो आप कहीं जॉब करते हो, वहाँ पर आपका बॉस बहुत आपको ह्यूमिलेट कर रहा है और आपको मन तो करता है कि बॉस को जाके दो थप्पड़ मार दें, अब भले ही मार नहीं सकते क्योंकि नौकरी का सवाल है, लेकिन जब आप बिस्तर में लेटते हो तो आप उसको थप्पड़ मारते हो अपने ख्वाब में, जो आप रियल नहीं कर पाते, आप जो सोचते हो, आपका दिमाग अपनी वो एक्शन करता है जो रियल में नहीं कर पाता, वो करता है। तो भले ही दूर से देखता है कि आप बॉडी आप लेटे पड़ी है, आप रेस्ट में हो, बट दिमाग वो सब कर रहा होता है जो आप रियल में करना चाहते हो पर कर नहीं पा रहे होते हो या करना चाहते हो। अब इसको क्या बोलोगे, इनएक्शन बोलोगे? नहीं साहब, ये इनएक्शन नहीं है, ये ओवर थिंकिंग है। ओवर थिंकिंग, इनएक्शन भी नहीं है। जिस तरह से सदियों सदियों में कोई ऐसा व्यक्ति होता है जो प्रॉपर अकर्म करता है, तो ऐसे वह व्यक्ति होते हैं जो बिल्कुल प्रॉपर अकर्म करते हैं। एक्शन और इनएक्शन, ये दो एक्सट्रीम पोजीशन है। प्रॉब्लम क्या है, हम एक्शन भी नहीं करते, हम एक्शन की जगह रिएक्शन करते हैं, और हम अकर्म यानी कि हम इनएक्शन भी नहीं करते, हम उसकी जगह भी ओवर थिंकिंग करते हैं। इसीलिए ना आप पढ़ पाते हो और ना ही रिलैक्स हो पाते हो, ना पढ़ पाते हो ना रिलैक्स हो पाते हो, और जीवन आपका बस round and round and round घूमता रहता है।
राउंड एंड राउंड घूमता रहता है। जब तक आप इस बात को नहीं समझोगे, यकीन मानिए आपकी पढ़ाई कभी भी एक ट्रैक पे नहीं होगी। अगर आपकी पढ़ाई सिर्फ इस बात पे डिपेंड करती है कि एग्जाम में आप क्वालिफाई कर रहे हो नहीं कर रहे हो, तो यकीन मानिए आप नहीं कर रहे एक्शन और कभी पीसीएस नहीं बनोगे और बनना भी नहीं चाहिए क्योंकि आप डिजर्विंग नहीं हो, ठीक है। और जब आप नहीं बनोगे तो आप फिर, चूंकि आप रियल लाइफ में नहीं बन पाए, तो आप सपनों में बनोगे, आप सपनों में सोचोगे, लगातार सोचोगे, ठीक है, तो रेस्ट भी नहीं कर पाओगे। तो जब आप ना कर्म कर पाओगे और कर्म सफल नहीं हो पाओगे तो अकर्म रिलैक्स भी नहीं हो पाओगे, और आप ओवर थिंकिंग में जाओगे और ओवर थिंकिंग में और एनर्जी को एग्जॉस्ट करोगे और परेशान होगे, और ये साइकिल जो है लगातार घूमती रहती है, घूमती रहती है, घूमती रहती है, और अल्टीमेटली आपकी सारा समय, सारी एनर्जी सब कुछ सूख लेती है और आपको बिल्कुल बर्बाद करके छोड़ देती है। सभी लोग, मैक्सिमम लोग यही करते हैं। तो इस चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी है कि हम एक्चुअली कर क्या रहे हैं। फिर से रिपीट करूंगा, जो लोग सफल होते हैं वो इस बात को जाने अनजाने में फॉलो कर रहे होते हैं, और जो असफल हैं वो तो असफल है ही हैं। आज आप रिलैक्स होकर सोचिए कि आपकी पढ़ाई किस तरह की है, कौन सी क्वालिटी वाली पढ़ाई है। क्या किसी के होने ना होने से आपकी पढ़ाई को फ़र्क पड़ता है? अगर फ़र्क पड़ता है तो नहीं, आपको अपने अंदर इंप्रूव करना पड़ेगा। और ऐसा नहीं इंप्रूवमेंट नहीं होती है। अगर आज आपको ये बात समझ में आ गई है तो अपने अंदर सुधार लेकर आइए। जब श्री कृष्ण अर्जुन से बोल सकते हैं तो कहीं ना कहीं श्री कृष्ण को ये लगता है कि अर्जुन अपने अंदर सुधार ला सकता है, तो आप भी ला सकते हो। वहां पर अर्जुन है, लेकिन आज आप अपने उसको, उसको अपने आप को अर्जुन की जगह रखिए तो ये बात आपके लिए भी सही है। तो अगर अर्जुन सुधर सकता है तो आप भी सुधर सकते हो। आप भी अपने कर्मों को सही ट्रैक पर ला सकते हो, अपने जीवन को बेहतर कर सकते हो, एक नया डायरेक्शन दे सकते हो। बात सिर्फ मैंने पीसीएस के संदर्भ में कही है, लेकिन आप इसको बाकी जगह भी इंप्लीमेंट कर सकते हो। और आप देखोगे कि जब आपके कर्म बहुत अच्छे होंगे, कर्म बढ़िया होंगे, आप कर्म करोगे तो अकर्म भी कर ले जाओगे। अगर कर्म होगा, अगर रियल लाइफ में आप का कर पाओगे तो कभी भी ख्वाबों में नहीं बनोगे। ऐसा नहीं होगा, क्योंकि जब आप रियल लाइफ में करोगे ना काम, इरेस्पेक्टिव ऑफ कंडीशंस, ठीक है, कर पाओगे तो कुछ ना होने का बोध आपके अंदर रहेगा नहीं। तो जो चीज़ आप प्रैक्टिकली नहीं कर पाए उसको ख्वाबों में नहीं करोगे, करने की कोशिश नहीं करोगे, तो कभी ओवर थिंकिंग भी नहीं करोगे। ओवर थिंकिंग सिर्फ और सिर्फ तभी होती है जब आप अकर्म, जब आप कर्म ढंग से नहीं करते, जब आप रियल में कुछ नहीं कर पाते तो उसको आप सपनों में पूरा करने की कोशिश करते हो। दोनों आपस में कॉम्प्लीमेंट्री हैं। कर्म है तो अकर्म है, अकर्म है तो कर्म है। इसीलिए आप अपनी पढ़ाई को आप पढ़िए, आप नॉलेज इकट्ठा कीजिए। अगर नॉलेज इकट्ठा करना ही आपका एक मकसद होगा, आप देखिए पीसीएस बन जाना एक बाई प्रोडक्ट रह जाएगा, सिर्फ और सिर्फ बाई प्रोडक्ट, और चुटकियों पीसीएस बन जाओगे आप। बाकी दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। धन्यवाद।